Maharashtra के पालघर में mob lynching की घटना पर सियासत जारी है। इसी बीच महाराष्ट्र सरकार ने इस घटना पर कार्रवाई करते हुए इस मामले में आरोपियों की सूची जारी की है। राज्य के गृह मंत्री अनिल देशमुख ने पालघर मामले में पकड़े गए 101 आरोपियों की लिस्ट जारी की है। अनिल देशमुख ने कहा कि ये इसलिए साझा किया गया क्योंकि इस मुद्दे को सांप्रदायिक किया जा रहा था। लिस्ट जारी करने से पहले गृह मंत्री अनिल देशमुख ने कहा था कि इस मामले की जांच सीआईडी में एक विशेष आईजी स्तर के अधिकारी कर रहे हैं, लेकिन मैं बताना चाहूंगा कि पुलिस ने घटना के 8 घंटे के भीतर 101 लोगों को गिरफ्तार किया। हम आज व्हाट्सएप के माध्यम से अभियुक्तों के नाम जारी कर रहे हैं। इस सूची में कोई मुस्लिम नहीं है। दरअसल 16-17 अप्रैल की रात को महाराष्ट्र के पालघर से करीब 100 किलोमीटर दूर दो साधु और उनके ड्राइवर की पीट पीट कर हत्या कर दी गई। भीड़ के हत्थे चढ़े साधु मुंबई के जोगेश्वरी स्थित हनुमान मंदिर के थे। दोनों साधु मुंबई से सूरत अपने गुरु के अंतिम संस्कार में जा रहे थे। इस घटना पर महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख ने कहा, mob lynching की जो घटना हुई है वहां पर 3 लोग बिना इजाजत के बाहर के स्टेट में जा रहे थे। उन्होंने मेन रोड से ना जाकर ग्रामीण सड़क से जाने की कोशिश की, वहीं पर उनको पकड़ा गया। गांव वालों को लगा कि शायद चोरी करने आए हैं, इसी वजह से हमला हुआ और 3 लोगों की मौत हुई। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.